जैसे कि आप लोग को पता है कि दाखिल खारिज करने के बाद एक टेम्पोररी नंबर दिया जा रहा है। इस टेम्पोररी नंबर से दाखिल खारिज का स्टेटस चेक करना या फिर दाखिल खारिज के लिए केस नंबर जो बनता है वो केस नंबर कैसे पता करना है, बहुत सा लोगों को जो है ये समझ में नहीं आ रहा है, बहुत सारा दिक्कत हो रहा है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम टेम्पोररी नंबर को यूज करके स्टेटस कैसे चेक करेंगे दाखिल खारिज का और साथ ही साथ केस नंबर हम कैसे पता करेंगे, कैसे हम फाइंड करेंगे। टेम्पोररी नंबर से दाखिल खारिज का स्टेटस चेक करने के लिए आपको जो है इसी वेबसाइट पर आ जाना है जिस वेबसाइट से आपने दाखिल खारिज के लिए आवेदन किए हैं। उसके बाद जो है आपको यहाँ से दाखिल खारिज आवेदन करे पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। विदाउट लॉगिन आपका काम नहीं होगा, सबसे पहले आपको लॉगिन कर लेना है। तो आप जिस नंबर से रजिस्ट्रेशन किए हैं उसी नंबर से आप लॉगिन कर सकते हैं या तो फिर दूसरा नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप इसमें रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो यहाँ से रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप पहले रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। आपके मोबाइल पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के जो है इस तरह से आप लॉगिन हो जाइएगा। लॉगिन होने के बाद जो है इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको जो है सारा ऑप्शन इसी में मिल जाएगा। सबसे पहले तो आप इस नंबर से आवेदन किए होंगे तो उसका जो है डिटेल नीचे इस तरह से शो करेगा। जितना भी म्यूटेशन आप इस नंबर से किए हैं, इस नंबर को यूज करके लॉगिन करके किए हैं तो उसका जो डिटेल है नीचे यहाँ पर शो करेगा। उसका जो है इस तरह से यहाँ टेम्पोररी नंबर भी दिखाई देगा। तो आपको करना क्या है, ये टेम्पोररी नंबर को जो है पूरे कॉपी कर लेना है। यहाँ से लेके यहाँ तक जो है पूरे आपको कॉपी कर लेना है। अगर आप किसी दूसरे का चेक कर रहे हैं तो दूसरा का जो है यहाँ पर टोटल चीज़ आपको नोट कर लेना है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलेगा चेक एप्लीकेशन स्क्रूटनी स्टेटस, आपको इसी पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो सबसे पहले यहाँ से आपको जिला सेलेक्ट करना है। आप जो भी म्यूटेशन दाखिल खारिज किए हैं वो कौन सा जिला का किए हैं वहाँ से इस तरह से जिला सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से अंचल सेलेक्ट करना है कि आप कौन सा अंचल था उसका, यानी कि ब्लॉक कौन सा था, तो यहाँ से जो है आप ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से जो है आपको आवेदन संख्या लिखना है, तो जो भी आपका टेम्पोररी नंबर है वो जो है यहाँ पर आपको इस तरह से टाइप कर देना है। टोटल लेटर जो है आपको टाइप करना है, टी एम पी भी आपको लिखना है, टी एम पी, बाकी जो नंबर है वो भी नंबर लिखना है। जिस तरह से हाइफन दिया हुआ इस तरह से आपको भी लिखना है, और चौबीस पच्चीस इस तरह से लिखा हुआ रहता है वो भी आपको सेम टू सेम आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप सर्च पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सर्च पर क्लिक कीजिएगा तो उनका जो है यहाँ पर नाम दिखा दिया जाएगा। उसके बाद कितना तारीख को सबमिट हुआ था एप्लीकेशन ये दिखा दे दिया जाएगा, और यहाँ लास्ट में जो है इस तरह से।
वो अभी किसके पास पेंडिंग है ये स्टेटस दिखा दिया जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर स्टेटस पेंडिंग एट कर्मचारी, यानी कि अभी कर्मचारी के पास पेंडिंग है। बाकी इधर जो है खाता नंबर, प्लॉट नंबर और टेम्पोररी नंबर जो है यहाँ पर फिर से दिखाया जाएगा। चलिए आप पता लगाते हैं कि टेम्पोररी नंबर से जो है आपको केस नंबर कैसे मिलेगा, केस नंबर आप कैसे फाइंड करेंगे, कैसे पता करेंगे। तो टेम्पोररी नंबर से केस नंबर पता करने के लिए यहाँ से ये जो है इसको पहले तो क्लोज कर देंगे। उसके बाद आपका जो भी केस नंबर जनरेट होगा, चूँकि अभी तो केस नंबर जनरेट हुआ नहीं है, आगे जो भी केस नंबर आपका जनरेट होगा तो वो जो है यहाँ पर नीचे आप आइएगा, जिस नंबर से आप आवेदन किए हैं उस नंबर से जो है आप लॉगिन कीजिएगा। लॉगिन करने के बाद जो है इस तरह से इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ से नीचे आइएगा तो आपको जो है नीचे जो भी आवेदन आप किए हैं वो आवेदन यहाँ पर शो करेगा इस तरह से। और उसी के नीचे यहाँ पर एप्लीकेशन है, तो शायद यहाँ पर एप्लीकेशन के नंबर पर जो है यहाँ पर केस नंबर दिया जाएगा, यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा आपको। या तो फिर हम एक दूसरा तरीका बता रहे हैं, उसमें जो है हंड्रेड परसेंट आपको वहाँ से केस नंबर मिल जाएगा। दूसरा तरीका यह है कि जिनसे वो ज़मीन खरीदा है, जिनसे वो ज़मीन खरीदा है उनका जो है जमाबंदी पंजी आपको निकालना है, रजिस्टर टू निकालना है। तो यहाँ से जमाबंदी पंजी पर क्लिक करेंगे। जिनसे ज़मीन खरीदे हैं उनका जो है इस तरह से जमाबंदी को ओपन करेंगे, यानी कि जो आप दाखिल खारिज करते समय जिनका भाग वर्तमान और फिर संख्या दे के उसको जमाबंदी को सेलेक्ट किए थे खारिज होने के लिए, उसको जो है यहाँ पर ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जो है थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो है जो जिस जिस आदमी को बेचा है इसके विरुद्ध में जिनका जिनका दाखिल खारिज हुआ है वहाँ पर इनका जो है इस तरह से डिटेल शो करेगा। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पहले से तीन को ऑलरेडी यहाँ पर शो कर रहा है, ये सब पहले आदमी का जो है बेचा गया है ज़मीन। और आप जो दाखिल खारिज किए हैं वो भी जो है इसी में जुट जाएगा। जब आपका केस नंबर जनरेट होगा तो इसके नीचे जो है इस तरह से नया एक ऑप्शन ऐड होके यहाँ पर आपका नाम और इधर साइड में देख सकते हैं सीरियल नंबर, सीरियल नंबर के बाद जो है यहाँ पर केस नंबर यहाँ पर मिल जाएगा। तो जैसे कि इस इस सब का जो केस नंबर यहाँ पर दिख रहा है तो आपका भी केस नंबर इसी के नीचे यहाँ पर दिख जाएगा। जैसे वो कर्मचारी आगे जो है उसको फॉरवर्ड करेगा, आगे पास किया जाएगा, तो आपका जो नाम है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ पर ऐड हो जाने के बाद जो है आप आसानी से केस नंबर के कॉलम में आके आसानी से उसको चेक कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं। एक बार केस नंबर पता हो जाने के बाद जो है आप यहाँ से दाखिल खारिज आवेदन की स्थिति पर देखे पर क्लिक करके उसका स्टेटस आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।